नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए यहाँ पर अभी ये प्रभात खबर का न्यूज़ है और पटना संस्करण का है। इसमें आपको देखिए आज बताया जा रहा है कि 550 नियोजन इकाइयों में सिर्फ दो चरणों और शेष में सिर्फ एक चरण में होगी काउंसलिंग। जी हाँ, कल भी आपको वीडियो बनाया गया था, उसमें आपको बताया गया था कि टोटल अभी 1400 नियोजन इकाई में लगभग आपका काउंसलिंग होना बाकी रह गया है थर्ड राउंड में। लेकिन यहाँ पर और ये भी बताया गया था कि पंचायत चुनाव के बाद ये काउंसलिंग कराई जाएगी। इस पर निर्णय एक लिया गया है कि अभी वर्तमान में, मतलब कि वर्तमान में नहीं, जब पंचायत चुनाव ख़त्म हो जाएगा उसके बाद जो आपका ये काउंसलिंग की जो प्रक्रिया होगी उसमें सबसे पहले 550 नियोजन इकाइयों में दो चरण में होगी काउंसलिंग और उस शेष जो बचेगा वहाँ पर एक चरण में काउंसलिंग होगी। तो यहाँ पर देखिए एक नई न्यूज़ निकल के आ रही है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आप सभी के लिए। तो चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा कि किस प्रकार से आगे की काउंसलिंग आपको होनी है। यहाँ पर शिक्षा, शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य के बारे में भी बात करेंगे और उससे पहले यहाँ पर जो नियोजन जो प्रक्रिया चल रही है उसके बारे में बात करते हैं। ग्यारह हज़ार से अधिक पदों पर काउंसलिंग के लिए नया फॉर्मेट यहाँ पर बना लिया गया है शिक्षा विभाग के द्वारा। तो ये आजकल काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल करके आ रही है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों क्या क्या इसमें बताया गया है। कह रहा है कि पंचायत चुनाव के बाद छठे चरण के प्रारंभिक शिक्षक नियोजन के लिए दो तरह से काउंसलिंग कराने का निर्णय लिया गया है। यानी कि छठा चरण का जो आपका दो चरण में तो हो गया है, आगे जो बच रहा है काउंसलिंग की जो प्रक्रिया थर्ड राउंड का, उसको दो चरण में कराने की यहाँ पर बात हुई है, निर्णय लिया गया है। सबसे पहले क्या होगा कि 525 से अधिक ऐसी नियोजन इकाइयाँ हैं जहाँ अब तक एक भी बार काउंसलिंग नहीं हुई है। ठीक है, 550 ऐसे नियोजन इकाई है जहां एक को बार अभी नियोजन मतलब कि वहां पर काउंसलिंग नहीं कराई गई है। कह रहा है कि वहां पर दो चरणों में काउंसलिंग कराई जाएगी। जहां पर 550 जो नियोजन इकाई ऐसे हैं जहां पर अभी तक एक भी बार नहीं कराया गया है, वहां दो चरण में होगा। ठीक है, वहाँ दो बार कराया जाएगा। कह रहा है कि वहीं करीब 650 ऐसी नियोजन इकाइयाँ हैं जहाँ एक बार काउंसलिंग हो चुकी है। 650 ऐसे हैं जहाँ एक बार हो चुका है, वहाँ केवल एक बार और काउंसलिंग कराई जाएगी। और इस तरह से 11,000 से अधिक पदों पर काउंसलिंग के लिए ए यह एक नया फॉर्मेट तय किया गया है। ये शिक्षा विभाग के द्वारा नया फॉर्मेट बनाया गया है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अपने दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर इसके बारे में आप बताइए। आगे कह रहा है कि अभी सत्तावन हज़ार से अधिक पद खाली है। अभी टोटल जो आपका कहा जा रहा था आपका चौरानवे हज़ार जो टोटल सीट है उसमें संतावन हज़ार सीट यहाँ पर खाली है। कह रहा है कि शिक्षा विभाग के सूत्रों के मुताबिक संतावन हज़ार सॉरी संतानवे हज़ार सात सौ अड़सठ पदों के लिए कराई गई काउंसलिंग में अभी केवल अड़तीस हज़ार पद ही योग्य उम्मीदवार चुने जा चुके हैं। शेष संतावन हज़ार से अधिक पद यहाँ पर खाली है। इनमें से अभी केवल ग्यारह हज़ार पाँच सौ पदों पर काउंसलिंग कराई जानी है। यानी कि आप देखिए संतावन हज़ार खाली है यहाँ पर, ठीक है। इसमें से कितना पर कराया जाएगा तो साढ़े ग्यारह हज़ार पद पर यहाँ पर काउंसलिंग होगा। यानी कि जो बच जाएगा साढ़े ग्यारह हज़ार में भी तो कुछ सीट खाली रहेगा ही रहेगा, है ना, ये तो कन्फर्म है। और यहाँ पर जो इसमें साढ़े ग्यारह हज़ार अगर अगर आप घटा देते हैं, है ना, साढ़े ग्यारह हज़ार आप घटा देते हैं तो आपके पास बहुत सारा सीट यहाँ पर लगभग खाली रह जाएगा। चालीस हज़ार से ज़्यादा सीट यहाँ पर मतलब कि खाली रह जाएगा। तो ये देखिए आज का ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ था दोस्तों। और इसके बाद कह रहा है कि इसके बावजूद पैंतालीस हज़ार से अधिक पद यहाँ पर रिक्त रह जाएंगे, यानी कि चालीस से पैंतालीस हज़ार यहाँ पर सीट जो हैं खाली रह जाएंगे और उसको फिर सातवें चरण में यहाँ पर मौका दिया जाएगा। कह रहा है कि अंतिम चरण की काउंसलिंग पूरी होने के बाद इन पदों को सातवें चरण के नियोजन में समाहित करने की योजना बना रही है। ये तो मैं आपको पहले ही बता रहा था कि जो सीट अभी बच जाएगा उसको सातवें चरण में जोड़ा जाएगा। सातवें चरण में देखिए बहुत सारे सवाल ये आते हैं कि अभी जो दिसंबर 2020 वाले या फिर 2021 में जो दिसंबर में आपका सीटेट का एग्ज़ाम होने वाले हैं, ये सातवें चरण में भाग लेंगे कि नहीं लेंगे। तो देखिए दिसंबर 2020 वाले तो इसमें भाग लेंगे, लेकिन अभी दिसंबर 2021 वाले की चर्चा इसमें नहीं की गई है, लेकिन इसको भी उसमें जोड़ना चाहिए क्योंकि ये भी तो क्वालिफाइड कर जाएंगे तब तक, है ना, सीटेट क्वालिफाइड कर जाएंगे, तो ये इनको भी मौका मिलना चाहिए, बिल्कुल ही मिलना चाहिए। कह रहा है कि हालांकि इस संबंध में अभी अंतिम निर्णय लेना बाकी है, है ना, इस पर अभी मतलब सिर्फ बताया ही जा रहा है, सिर्फ बोला ही जा रहा है, निर्णय अभी नहीं लिया गया है। कह रहा है कि इधर नियोजन इकाइयाँ जो हाल ही में नगर निकाय में शामिल हुई है, वहाँ नए पदाधिकारियों को काउंसलिंग कर, कराना चुनौतीपूर्ण होगा। ऐसे में वहाँ के लिए शिक्षा विभाग विशेष तैयारी कर रहा है। तो इस प्रकार से अभी आपका जो 550 नियोजन इकाई है वहाँ दो चरण में होगा, यानी कि यहाँ पर अभी एक भी बार काउंसलिंग नहीं कराई गई है। और 650 जो नियोजन इकाई ऐसे है जहाँ पर एक बार आपका हो चुका है, वहाँ सिर्फ एक चरण में कराई जाएगी। और इसके ये लास्ट है, है ना, इसके बाद फिर कोई काउंसलिंग वगैरह नहीं होगा। इसके बाद जब होगा, जो भी सीट खाली बच जाएगा तो सातवें चरण में आपका किया जाएगा। तो ये इसका कंक्लूजन था। और हम थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं जो शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक है उसके बारे में। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि आठ हज़ार तीन सौ छियासी शारीरिक शिक्षा व स्वास्थ्य अनुदेशकों की नियुक्ति विशेष समिति करेगी। अब विशेष समिति कौन करेंगे, तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर बताया है। करा कि प्रदेश में आठ हज़ार तीन सौ छियासी शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य अनुदेशकों की नियुक्ति अंशकालिक होगी। इसकी नियुक्ति विभाग की तरह, तरफ से गठित एक विशेष समिति करेगी। उल्लेखनीय है कि इतने अनुदेशकों के वेतन पर सालाना इक्यासी हज़ार करोड़ होंगे। मतलब इस पे सालाना मतलब सरकार पर इतना भार पड़ेगा। करा के शिक्षा विभाग ने वित्त मंत्रालय से सहमति मिलने के बाद इनके पद सृजन की औपचारिक स्वीकृति एक हफ्ते पहले ही जारी कर दिया था। तो अब देखते हैं इसके बारे में भी कल भी आपको बताया गया था, जो शारीरिक शिक्षा अनुदेशक है इसके बारे में भी, है ना। आ, तो आज जो मेन आपका मुद्दा था कि आपका जो 550 नियोजन इकाई है यहाँ आपको दो चरण में होगा, फिर जो बचे जो साढ़े छः सौ नियोजन इकाई हैं ऐसे जहाँ पर एक बार हो चुका है वहाँ एक चरण में होगा। तो चलिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ था, अपने दोस्तों को इसको शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। देखिए बहुत सारे लोग होते हैं एक दो बार आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं, ठीक है, दो बार नहीं करना है, लाइफ में सिर्फ एक ही बार करना है आपको, ठीक है। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, अपना ख्याल रखें।